Hello students, welcome back to my channel. I am Jayashree Yadav. So बच्चों, हम क्लास ट्वेल्थ का अकाउंट्स कर रहे हैं। मैं आपको एक न्यू चैप्टर स्टार्ट करा रही हूँ, that is admission of partner. ठीक है, ये आपका फोर्थ चैप्टर है। सो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, तो आराम से करना एंड बहुत ज़्यादा लेंदी भी है। ठीक है, सो हम आराम से समझ समझ के हर एक पॉइंट को करेंगे इस चैप्टर को। चलो फिर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं जल्दी से। देखो, मैं आपको ये केसेस में करवाऊंगी। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है, ठीक है, वो हमारा केस क्या है पहले हम वो समझ लेते हैं। ठीक है, सबसे पहला केस जो है वो है अगर if there is no information, if there is no information given. ठीक है, तो जो पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है, वो इसी केस पे रिलेटेड है। If there is no information given in the question, अगर हमें कोई ज़्यादा इंफॉर्मेशन नहीं दे रखी तो इस केस में हम इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम क्वेश्चन देखते हैं। ए बी पार्टनर्स हैं, sharing profit in the ratio five three. ठीक है, सी को हमने एडमिट किया है to partnership for one four share के लिए। हमने क्या किया है भाई, सी को एडमिट किया है फॉर फ्यूचर प्रॉफिट। सिर्फ हमें इतना ही बताया है और बोला है calculate the new profit sharing ratio. हमें new profit sharing ratio calculate करना है। ठीक है, हमें कोई और इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी है कि वो ए से कितना ले रहा है, बी से कितना ले रहा है या ए बी कितना सैक्रिफाइस कर रहे हैं, हमें कोई इन्फॉर्मेशन नहीं गिवन है। सो, इस केस में आपको क्या करना है, जब आपको इतनी ही इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड है तो देखो फर्स्ट का ए पार्ट करेंगे हम। ठीक है, सबसे पहले सी का सी शेयर कितना बोला है कि हम सी को कितना शेयर देंगे भाई, वन फोर्थ। ठीक है, तो टोटल शेयर हम एज्यूम कर रहे हैं कि हमारा total share of the firm क्या है, वन। ठीक है, total share of the firm क्या हम एज्यूम कर रहे हैं कि भाई वन है, तो हमारा रिमेनिंग शेयर निकल जाएगा। रिमेनिंग शेयर, रिमेनिंग शेयर देखो पहले हमारा भाई टोटल जो फर्म का शेयर होता है वो कितना होता है, वन होता है। पहले हम ए और बी को दे रहे थे कितना, ए और बी ले रहे थे भाई फाइव इज टू थ्री। ठीक है, इस वन में से हम ए और बी को प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो था फाइव और थ्री। ठीक है, ए और बी को दे रहे थे। अब इसमें सी भी हमारा, हमने सी को भी एडमिट कर लिया। अब सी को हमने वन फोर्थ शेयर के लिए बोला है कि भाई आप हमारी पार्टनरशिप ज्वाइन कर लो, वन फोर्थ शेयर हम आपको देंगे, प्रोवाइड करेंगे, राइट। तो अब हमें क्या करना है, रिमेनिंग शेयर कैसे निकलेगा, ये जो टोटल शेयर है, total share of the firm one है, वन में से अगर हम सी का शेयर माइनस कर देंगे तो हमारे पास रिमेनिंग शेयर आ जाएगा जो ए और बी में हम करेंगे। ठीक है, तो रिमेनिंग कितना आ जाएगा भाई हमारा, थ्री बाई फोर।
ठीक है, ये हमारा रिमेनिंग शेयर आ गया। अब हम क्या करेंगे, ए का शेयर निकाल लेंगे और बी का न्यू शेयर निकाल लेंगे। तो पहले हम ए का न्यू शेयर निकाल लेते हैं। एज न्यू शेयर कितना आ जाएगा भाई, पहले मिल रहा था उसको five by eight into three by four, तो ये हमारा कितना आ जाएगा फिफ्टीन बाई थर्टी टू। ऐसे ही हम बी का न्यू शेयर निकाल लेंगे, बीज न्यू शेयर, तो ये हमारा कितना आ जाएगा, sorry three by eight into three by four, ठीक है, तो ये आ जाएगा हमारा nine by thirty two. And C का हमें पता ही है, सी शेयर कितना है भाई, वन बाई फोर के लिए हमने उसे एडमिट किया था, ठीक है। अब हम new profit sharing ratio calculate कर लेंगे। न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हमारा निकल जाएगा भाई। शेयरिंग रेशियो कितना कितना दिया हुआ है हमें यहाँ पे, देखो निकला था थ्री बाई फोर, ए का निकला था three by four, fifteen by thirty two B का, and sorry fifteen by thirty two A का, nine by thirty two B का and one by four C का। अब हम एलसीएम ले लेंगे थर्टी टू, तो ये हमारा क्या आ जाएगा फिफ्टीन नाइन एंड वन और फोर को हम एलसीएम लेके करेंगे तो कितना आ जाएगा ये हमारा एट, ठीक है। तो हमारा न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या आ गया fifteen is to nine is to eight. Clear बच्चों, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। मैं आपको सेकंड भी कराऊंगी इसका, ठीक है। अभी हम बी पार्ट करेंगे। देखो ए बी पार्टनर्स हैं sharing profit in the ratio twenty one nine. C को हमने एडमिट करा है nine by twenty one share in the profit. Calculate new profit sharing ratio of partners. Same वही केस है भाई हमारा, ठीक है। कोई इंफॉर्मेशन हमें और ज़्यादा इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड नहीं है इस क्वेश्चन में, तो हम क्या करेंगे, टोटल शेयर वन मान लेंगे। देखो अब हम इसको कैसे करेंगे, सी का शेयर कितना है, सी को हमने किया है भाई admit nine by twenty one, C का शेयर इतना है। फर्म का टोटल शेयर कितना है वन, तो रिमेनिंग शेयर हमारा निकल जाएगा। Remaining share one minus nine by twenty one, तो ये हमारा आ जाएगा twelve by twenty one, right, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप हम क्या करेंगे, ए का न्यू शेयर निकाल लेंगे, बी का न्यू शेयर निकाल लेंगे। तो एज न्यू शेयर भाई पहले उनको कितना मिल रहा था? ट्वेंटी वन, तो twenty one by thirty into twelve by twenty one, तो ये कितना आ जाएगा भाई हमारा? सिक्स थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, सो ये आ गया हमारा टू बाई फाइव, ठीक है। ऐसे ही हम बी का निकाल लेंगे, तो बी का हम यहाँ पे निकालेंगे, बी का कितना आ जाएगा, बी का new share nine by thirty into twelve by twenty one, तो ये आ जाएगा थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फिफ्टीन, ठीक है। तो ये हमारा आ गया सिक्स बाई थर्टी फाइव। उसके बाद सी का हमें शेयर गिवन है क्वेश्चन में ऑलरेडी, कितना है नाइन बाई ट्वेंटी वन, ठीक है। तो न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हमारा निकल गया भाई, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या निकला है two by five, six by thirty five and nine by twenty one. अब हम इनका एलसीएम ले लेंगे, ठीक है। तो एलसीएम हमारा आ जाएगा वन हंड्रेड फाइव, तो ये आ जाएगा हमारा forty one, eighteen and forty five, ठीक है। अब आप इनको काटोगे तो आपका वही आ जाएगा भाई, देखो मैं आपको काट के भी दिखा देती हूँ उधर, forty one one hundred five is to eighteen one hundred five and forty five by one hundred five. इसको हम काटेंगे तो ये आ जाएगा भाई हमारा फोर्टी टू, तो थ्री से ही हमारा कट रहा है, ठीक है। Forty two divided by three fourteen and ये आ जाएगा हमारा thirty five, three six eighteen thirty five, three Fifteen and thirty five. तो ये हमारा आ जाएगा भाई, क्या आ गया? Fourteen is to six is to fifteen by thirty five. ठीक है, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो हमारा निकल गया। आई होप बच्चों आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर आया होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड कमेंट कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.